प्रिश्ण वालबा चानल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि चानल की अपडेट्स मिलें आपको सबसे पहले हरे कृष्णा रादे रादे दोस्तों आप सभी का मेरे चानल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ दिवाली व्लोग तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको धंतेरस के दर्शन कराने जा रही हूँ लड़ू लाडली और कानहा के तो सबसे पहले ये देखिए हमारी लाडली के दर्शन हमारी लाडली ने सुनदर सी रेड कलर की ड्रेस पहनी हुई है दंतेरस के दिन और ये हमारे लड़ू के दर्शन इन्होंने फील रंग के वस्तर पहने है और ये हमारे प्यारे सिकाना के दर्शन इन्होंने चांदी का मुकुट पहना है तो अब मैं आपको दर्शन कराने जा रही हूँ छोटी दिवाली के तो सबसे पहले ही हमारी प्यारी सी लाडली के दर्शन जिनोंने ओरेंज करर के ड्रेस पहनी हुई है और ये है हमारे प्यारे से लड्डू के दर्शन और ये हमारे छोट टुकान हा तो दिवाली के दिन यूगल सरकार का लक्षमी नारायन स्वरूप में श्रिंगार किया गया था तो चलिए मैं आपको दिखाती है आपको दिखाती है आपको दिखाती है रक्ष्टी नारायन हम दिल बन के रख्षत हो दिल शक्ति दो प्रभु भर्ति दो संकट में तुल भी हो सहार रो पर तो हमें हम विजयी हो श्रीमन नारायन श्रीमन नारायन श्रीमन नारायन तो चलिए अब मैं आपको दिवाली के सुबा के दर्शन कराती हूँ यूगल सरकार के दर्शन मैं आपको करा ही दिये हैं तो सबसे पहले यहाँ पे हमारे प्यारे से लडू बैठे हुए हैं जोनोंने पीले रंग के बस्तर पहने हैं और इनके पास में बैठी हैं बहुत ही सुन्दर और बहुत ही प्यारी लाडली आज इनोने न्यू ड्रेस पहनी है कॉमेंट्स में जरूर बताइएगा कि लाडली कैसी लग रही है यह देखिए तो आज तीनों बच्चों के चेहरे पे मुस्कान दिख रही है बहुत ही जादा खुश है आज तीनों मैं वैसे दिवाली का व्लॉक डालती नहीं लेकिन आप सभी की रिक्वेस्ट आई थी तो इसलिए मैं दिवाली का व्लॉक डाल रही हूँ तो ये मैंने राडली के दर्शन आपको करा दिये हैं तो अब ये हैं हमारे काना के दर्शन इन्होंने हरी रंग की ड्रेस पहनी है और बहुत ही प्यारे से लग रहे हैं वैसे तो दिवाली के दिन सुबा जादा कुछ होता नहीं है जो होता है शाम को ही होता है दिवाली पूजन होता है और पठाके जलाए जाते हैं तो सुबह इतना कुछ होता नहीं है तो सुबह के मैं सिर्फ आपको दर्शन करा रही हूँ तो अब मैं आपको कहराने जा रही हूँ शाम के दर्शन तो सबसे पहले मैं आपको रंगोली दिखा रही हूँ यह देखिए यह रंगोली मैंने मंदिर के सामने बनाई ती क्योंकि दिवाली पे स्पेशल रंगोली बनाई जाती है दिस्से की और सुंदर लगता है सारा डेक और ये भाल भी मैंने रंगोली बनाई थी सुन्दर सी और मैंने आपे नारायन और लक्षमी जी के चरण भी बनाए हैं उन्हें वेलकम करने के लिए तो चलिए अब मैं आपको दिवाली पूजन के दर्शन कराती हूं ये देखिए हमारे लड़ू तयार होके बैठ चुके है लाडली के साथ और काना के साथ दिवाली पूजन में आके बैठ चुके हैं सब के सब और बहुत ही जादा खुश दिख रहे हैं जैसा कि आप देखी रहे हैं हमारे काना तो आथ सबसे जादा प्यारे लग रहे हैं इस ड्रेस में काफी दिव्य महौल था लक्षमी नारायन जी के भजन चल रहे थे पूजा की तयारी हो रही थी और सच मुझ बहुत ही आनंदा रहा था लडू लाडली को तयार करने में भी क्योंकि आज तीनों बच्चे बहुत ही जादा खुश थे त्योहार का दिन था तो आज तीनों के चेहरे पे ऐसी मुस्कान थी जो की सच मोह लेने वाली थी तो ऐसे ही हमने सारी त्यारी करी और फिर हमने लक्षमी पूजन भी किया और फिर हम लडू लाडली और काना को बाहर गुमाने लेके गए लाइटे दिखाने के लिए फटाके दिखाने के लिए और उनको बाहर का महौल दिखाने के लिए दियों की ले रहे हैं फटाके देख रहे हैं और लाइट्स देख रहे हैं और लड्डू सबसे ज़्यादा खुश है क्योंकि उन्हें भार गूमने का बहुत शौक है तो बस अपनी लाडली के साथ बैठ कर लड्डू और काना इन सब चीजों का आनन ले रहे थे और मिठाईया खा रहे थे, कीर खा रहे थे तो देखिए कितना सुन्दर द्रिश्य है जिसका वो आनन ले रहे हैं और दूसरे कमरे में यहाँ पर देखिए डिस्को पार्टी भी चल रही है तो यह उसको भी देखने गए थे और यहाँ पर भी इनोंने खूब आनन किया तो आई आप भी लड़ू लाडली के साथ इस प्यारे प्यारे सुन्दर द्रिश्य का आनन लीजिए तो लड़ू लाडली के साथ इस प्यारे सुन्दर द्रिश्य का आनन लीजिए अडली और काना के दर्शन तो आपने करी लिए हैं अब मैं आपको करा देती हूँ हमारी प्यारे से लाला के दर्शन यह देखे कितने साथा प्यारे लग रहे हैं और उनके सखा गोविन के दर्शन तो लाला और गोविन तो बिलकुल कमल के फूल की तरह लग रहे हैं बड़े ही प्यारे से तो आज की वीडियो में तो इतना ही था ऐसे ही हमने दिवाली सेलिबरेशन की और बहुत ही जादा आनन्द उठाया आशा करती हूँगा आपको आज का व्लोग अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत हैपी दिवाली हरे कृष्णा रादे रादे